साथियों हम सभी जानते हैं कि मत्पदेश वह राज्य जहां पर नवी सिक्षा नीती 2020 इस सत्र से लागू हो चुकी है और हम यह भी जानते हैं कि जब भी कोई नियम आ नीती पहली बार लागू होती है तो उसमें बहुत सारे संभावित परवतन होते ही है यही कारण है कि आप लोगों के लिए एक जबदस्त सूचना यह है कि आप लोगों ने प्रिथम बरस में प्रविष लेते समय जो विषय चुने थे उन विषयों में परवर्तन करना है सभी विद्यार्थियों को या हम कहें कि उन विषयों का पुनहा चैयन करना है अब ही हाली में उस्षिक्षववाग मत्पदेश शासन ने नेदेश जारी करके बताया है कि ये विषय परिवर्तन की पिर्किरिया आफ नमूंबर से लेकर के 20 नमूंबर 2021 तक जारी रहेगी इस दोरान विषय परिवर्तन तो होना ही है साथ में आपके पिरवेश की कोटल कहलाता है वहां से इन सभी पिर्किरियाओं में आपको एक बात ध्यान रखना है कि उस शिक्षववाग मत्पदेश शासन ने अपने ने नेदेश तो जारी किये ही हैं आपको अपने संबंदित महाविद्याले जहां पर आपने प्रिविश लिया है उसकी ने देशो मैं आगे बताऊंगा कि कहां कहां पर महाविद्याले के अलग नेदेश हो सकते हैं कि आखिर आप क्या होगा तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपके साथ हूँ मैं डॉक्टर कुझी विहरी अपने यूट्यूब च समन्दित एक अलग से आविद्हन आपको भरना है तो उससे कैसे बरा जा बहुत धांगा अगर calf जमा करना दो कौनसी दस्ता वीजाले को अपने म महाविद्यालियों मैं फिर्वेसे सब्सक्रम को से दस्ता कि जमा होना है कैं महाविद्यालों में यह जमा हों सकते हैं लेकिन कई महाविद्यालों में अभी तक जमान ही हुए है सासन का ऐसा निदेश है कि आठ नुवंबर से लेकर के 20 नुवंबर की जूती थी है उसी द्वारान इसमें जो सबसे और रुप से आपको सलगन करना है दूसरा डॉकुमेंट है वह है प्रवेस्ट सोर्ण की जमा करने की रसीड मॉल टीसी है क्योंकि इसी अवदी के दुवरां मॉल टीसी ऑऔं लाइन दرج होना है और यह यह इंधिए आपकी तीसी जमा नहीं हो मूल अंग्सूची भी महाविद्या ले जाकर कि उस सत्यापित करवानी पड़ेगी क्योंकि अभी तक महाविद्यालय या प्रिवेस पिर्किया की दोरान आपकी मूल अंग्सूची कहीं भी देखी नहीं गई है कच्छा दस्मी की अंग्सूची पांचमा दस्ता बेज है माईग्रेशन प्रावापति जो की नामंग कनफर्म के साथ में सलंगन किया जाता है यदि महाविद्यालय मांगता है इस समय तो उसे भी आपको अनवायता है जमा करना है नभी सिख्षा नीती के अंतरकत इस तक इस तर पिथम बस पर जो बिस है लागू किये गए हैं उनक सब्जैक्ट एस सब्जैक्ट अपनी ही संकाय का लेना है इसका मतलब यह कि भी सी कर रहे हैं तो बीशे के ही ज़ने आप लोग ओन लैइंप पमद्हम से पर विसपा रहाई थी तो उस में बैकल्पिक बिसेयों में आपकी प्रमप्रागत बिसेय भी खुल लई थे जैसे की कहा जाए कि कि किसी बिद्ध्यायथी ने physics में ले लिया chemistry minor में ले लिया तो mathematics उसने क्या किया था बैकल्पिक बिसेय की रूप में ले लिया था यह संसूधने यहां पर कि बैकलपिक बिसे में आपको परमपरागत बिसे नहीं लेना है सबी बिद्यारतियों को धिया रखना इस बात का यदि परमपरागत बिसे आता है तो उसके अंतरगत भी एक उप्सन आएगा जहां से आपको अपनी पसंद का इलेक्टिव बिसे चु सकते हैं चाहिए वो बीए का हो चाहिए का हो यहां पर ओपन है यह इन विसे ज्यादा आपको रोजगाय देने में सक्षम होंगे इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिस वीडियो की लिंक में यहां पर आई बटन में उपलब्द करवा दूँगा जहां से आप लोग जो कि अपडियों को निदेश दिये हैं कि उनके महाविध्याले में कौन-कौन से संचालित होना है उनको पोडल पर अप्लोड करना है या अपडेट करना है जो कि सभी महाविध्यालें उन्हें कर दिये हैं तो आपको डॉप डाउन में वही विषए मिलेगा जो कि आपके महाविध्याले में संचालित हो लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को सलाय देता हूं कि आप ये जानकारी जरूर पता कर लें जान लें कि आपके कॉलेज में कौन-कौन से संचालित हैं तभी उनको आप लें अनथा उनके पठन पाथन की विवस्था संभाव नहीं हो पाएगी अनवार विशाय के रूपया आधा पाटकाम आपको लेना ही है इंटरेंसिप परिविजिना और सिक्षिता में से कोई एक लेना है कि बहुत सारी विद्यायती परिशान होंगे कि इंटरेंसिप फिल प्रोजेक्ट और एपरेंटिसिप किया है इसके बारे में भी आपको जानकारी मेरे की एक वीडियो में मिल जाएगी उसको आप जरूर देखिएगा अब मैं सहसे तोड़ पर विशाय परवतन की प्रिखिया को आपको बताना चाहता हूं आप लोग ध्या उससे बिसेयों का परवतन करवा लें पर पत्त फिर भी आपको जमा करना पड़ेगा आप नीचे नोट लगा दें कि मैंने बिसेयों का परवतन पोर्टल पर स्वयम कर लिया है क्योंकि महाविद द्यालाय में बहुत सारे प्रवेश हुए हैं तो इसकार सी भीड़ दाए स फैकल्टी और जैनेक सब्जेट जिसका मतलब होता है ऐसको पहले आपको यहाँ पर संकाय चुना है क्योंकि मैंने जो लिस्ट बताई है वो संकाय वायर है हालांकि आप सोतंत हैं कि आप किसी भी संकाय का वो बिसेयों ले सकते हैं इस विद्याथी ने यहां पर आर्ट्स सब्चेक्ट के रूप में होम साइंस के बाद में एक और मे लिगा जहां से आपको एलेक्टिव विसाइश चुनना आए कला संकाय के विद्याति देखे आपके सामने एक विसाइश समूर्थ खोल सकता है जिसमें तीम विषय होंगे लेकिन आपको उसमें से दो ही विषय चुनना है फिर देखिए वोकेशनल सब्जेक्ट है वोकेशनल सब्जेक्ट में जैसे इस विद्याथी में सौंदर एवम स्वास्त कल्यान लिया है डॉपडाउन मेनू से वही विसाय को लेंगे जो कि महाविद्याले ने अपडेट किये हैं महाविद्याले में उपलब जोंगे दाहिनी बगल प्रोजेक्ट इंटरेंशिप इनमें से आपको कोई एक चुणना है तो यह थी विसा सब्सक्राइब जो कि आप बदल करके चाहते हैं इसमें जो अंतर होगा मुखता वो इलेक्टिव में होगा अपका प्रविश की समय साइद कोई परमपरागत विसाय हो सकता है लेकिन अब आपको यहां पर क्या करना है दी हुई लिस्ट में डॉपडाउन मेनू से चुन कर के इसमें बनना है जो आप विसाय चाहते हैं वाकेशनल विसाय में भी परवतन हो सकता है तो जो भी परवतन हो उसको दरच करें आत्मा बिंदुभी महत्पूर्ण है परवतन ही तु आबियति कक्षा यह उन विद्यायतियों के लिए है जो अपनी कक्षा का परवतन करवा यही नियम सब इकक्षाओं के लीए लागू होता है फिर इसके बाद में यह यहां पर गोशना दी गई है यहां पर विद्याइटि को दिनांक लखना है और विद्याइटि को अपने हस्ताक्षर नीचे का जो आयत दिया गया है जिसमें जानकारी है इसमें आपको कुछ नही तरदी है कि आपको कौन-कौन सी दस्तावेश पर्विश दस्तावेश की रुप में अपने महावध्याले में जमा आशा है आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा यह पसंद आया है और यह आपको यह लाब्दाएक लगा है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक द और डॉट कॉम पर भी विजिट कर सकते हैं जहां पर आपको संपूर जानकारी प्राप्त होगी आप लोगों ने अपना अमूल समय दिया और इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका बहुत-बहुत धनवाथ हैवा गुड़ दे